नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज में। RO ARO 2023 Re exam के लिए अभी से क्या करें कि पहली बार में ही प्री और मेंस दोनों आप सिलेक्ट हो जाएं, उसके लिए क्या क्या कर सकते हैं। पहली बात तो यह समझिए कि RO ARO 2023 का री एग्जाम की डेट क्या है, 22 दिसंबर 2024, ठीक है। मोटा मोटा अगर आप अनुमान लगाएं तो करीबन 130 दिन बचे हुए हैं, चार महीना एक आध हफ्ते और बचे हुए हैं। अच्छा, इसमें पोस्ट जो शुरुआत में निकली थी वो 411 थी। हालांकि आयोग के पास अधियाचन और ज्यादा RO ARO की पोस्ट का है। कई लोग कह भी रहे हैं कि जो है RO ARO की पोस्ट बढ़ सकती है, मुझे भी लगता है कि बढ़ सकती है, बहुत ज्यादा बढ़ने की संभावना नहीं, 411 है, पाँच छह सौ तक जो है बढ़ सकती है। तो prelims में आप समझिए कितने लोग सिलेक्ट होंगे। भाई मान लो 600 भी अगर हो गई, 500 मान लेते हैं, तो ज्यादा से ज्यादा इसमें 7500 लोग ही सिलेक्ट होंगे, क्योंकि 15 गुना लोग ही सिलेक्ट होते हैं। और फॉर्म कितने लोगों ने भरा, करीबन 12 लाख, 11-12 लाख लोगों ने भरा है। तो अगर इसका सक्सेस रेशियो निकालेंगे तो बहुत ज्यादा कम है। प्री में जो है सिलेक्ट होने के चांसेस का जो सक्सेस रेशियो है वही है सिर्फ point six two five percent, समझ रहे हैं, 100 में से। तो ये एग्जाम निकालना इतना इजी नहीं है जिस तरह से आजकल यूट्यूब वगैरह पे मास्टर्स बताते हैं। एग्जाम जो है आपको मेहनत करनी पड़ेगी और एग्जाम के नेचर को समझना पड़ेगा, ऑफिशियल सिलेबस को स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ेगा। जो ऑफिशियल में सिलेबस में लिखा हुआ है मोटे मोटे पॉइंट्स, वो पूरा एक जो है पिक्चर आपको बता देता है कि भाई इसके इर्द गिर्द हम रह के पूछेंगे, लेकिन वहां से पूरी पिक्चर क्लियर नहीं होती है। उसके साथ आपको पीवाईक्यू वगैरह देखने पड़ेंगे। 2023 का जो पेपर लीक हुआ था वो पेपर आप देखो, प्लस 2021 का जो RO ARO वाला पेपर था वो देखो। इन दोनों पेपर को देखने से ये बात तो समझ में आती है कि भाई जो इसके फैक्ट्स हैं ये नॉर्मल फैक्ट्स नहीं है कि भाई नॉर्मल जो भी मार्केट पे कोई बुक आती है एक दो उनसे जो है सॉल्व हो सके, नहीं हो सकता ऐसा। यूपीपीएससी के एग्जाम्स का नेचर बिल्कुल आपको यूपीपीएससी के official syllabus, latest and pattern, PYQ जितना रिलेवेंट है, इसमें सिर्फ 2021 और 2023 का रिलेवेंट है, उसी के पैटर्न पे आएगा ये पेपर, बल्कि ये पेपर और हो सकता है जो थोड़ा सा टफ साइड में आ सकता है। इस जैसे पेपर को निकालने के लिए लगातार मेहनत करनी पड़ेगी और मेहनत भी जो है आपको उसी डायरेक्शन में लगानी है जिस तरह जो है क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, या 2021 में पूछे गए या 2023 के जो पेपर हुआ था जो लीक हो गया उसमें पूछे गए थे। इस एग्जाम को निकालने के लिए यूपीपीसीएस के जो स्पेसिफिक फ्लेवर वाले फैक्ट्स हैं वो आपको पढ़ने ही पड़ेंगे, प्रैक्टिस करनी ही पड़ेगी। और प्रैक्टिस आपको इस तरह से करनी पड़ेगी। पहले मैं आपको जो है पैटर्न समझाता हूं कि पैटर्न समझिए। इसमें देखिए प्री है, अब इसमें एक जीएस का पेपर होगा, इसी में रीजनिंग आएगी, 2 घंटे का ही है, तो आपको 2 घंटे में 140 सवाल जो है लगाने की भी प्रैक्टिस होनी चाहिए। पहली बात तो इतने तगड़े जो है फैक्चुअल क्वेश्चंस आएंगे यूपीपीएससी के स्पेसिफिक फ्लेवर्ड वाले, उसमें भी 2 घंटे में 140 सवाल आप लगा पाए पूरे, 1/3 निगेटिव मार्किंग अलग है, ठीक है। हिंदी वाला पेपर होता है वो तो खैर 1 घंटे का होता है, उसमें 60 क्वेश्चन होते हैं। अब इसमें आप ये समझिए RO ARO का प्री का अगर आपको CUTOFF निकालना है तो हिंदी में 60 में से मिनिमम 55 नंबर तो लाने पड़ेंगे।
और इसके लिए सिर्फ उतना ही मटेरियल पढ़ने की जरूरत है जो इनके छह टॉपिक्स ऑफिशियल में दिया हुआ है, प्लस जिस तरह से आयोग का जो एक नेचर रहा है, जितना वो पूछता रहा है, ठीक है। मेंस का अगर आप देखें, मेंस में भाई 400 नंबर का पेपर होता है, इसमें इंटरव्यू होता नहीं है। जीएस दो घंटे की 120 सवाल ऑब्जेक्टिव वाले होते हैं और हिंदी वाले में कन्वेंशनल ढाई घंटे का होता है, 100 नंबर का आधे घंटे का होता है यहाँ पे ऑब्जेक्टिव। यहाँ पे 60 सवाल आते हैं प्री में और जो है मेंस में 30 सवाल आते हैं। हिंदी ऐसे लिखना पड़ता है तीन घंटे में तीन ऐसे, ठीक। बाकी इसमें कोई इंटरव्यू है नहीं, तो प्री मेंस बस निकला और बस जो है आर ओ आर ओ बन सकते हैं आप। वो भी प्री की भी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। प्री का सिर्फ और सिर्फ मकसद यह है कि आपको मेंस में पहुंचाना, तो मकसद क्लियर रखना है आर ओ आर ओ की तैयारी करने वालों को। सिर्फ और सिर्फ आपको ऑफिशियल सिलेबस पे रहना है, लेटेस्ट ट्रेंड पैटर्न पे रहना है, प्लस जो 2021 और 2023 में हुआ था उसी के अनुरूप तैयारी करनी है। जैसा वो पेपर आया था वैसा ही हमने आर ओ आर ओ 2023 में आपको याद होगा ऑफलाइन सीरीज कराई थी, Test Series कराई थी, तब बड़ा क्रिटिसाइज भी किया था लोगों ने कि इस तरह का थोड़ी ना पेपर पूछता, और देखो आर ओ आर ओ 2023 का पेपर में आ भी गया। अभी का पेपर मुझे लगता है कि हो सकता है थोड़ा और टफर साइड आ सकता है, ठीक है। तो अभी जितने दिन बचे हुए हैं आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी जोरदार तरीके से, पढ़ना भी पड़ेगा, प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी और रिवीजन भी करना पड़ेगा। एटलीस्ट आप जो है 6-7 घंटे की पढ़ाई करें और एक डेढ़ घंटे का रिवीजन डेली करना चालू करें, तभी कुछ हो सकता है, अदरवाइज तो कोई दाल नहीं गलने वाली है। और एक चीज और है कि अब इतना टाइम है भी नहीं कि भाई बहुत सारी मार्केट से बुक लाओ, एनसीईआरटी लाओ, इतना टाइम नहीं कि इतना सब कुछ कर लो आप एक साथ। तो अगर आप अभी से लेके आज से भी मैं कह रहा हूं, अगर आप तैयारी करना चाहें, बिल्कुल आपने कुछ भी ना पढ़ा हो, फॉर्म वगैरह अगर भरा होगा आपने, पेपर तो आपको देने को मिलेगा ही, चाहे आपने पेपर जो है पहले दिया हो या ना दिया हो, ये जो है एक नॉर्मल सा कॉमन सेंस की बात है, ठीक है। तो आज से भी अगर आप लगेंगे, पीपीआर फॉर्मूला आप अगर अपना लें, पढ़ाई Practise Revision, 6-7 घंटे की पढ़ाई प्लस जो है एक डेढ़ घंटे का रिवीजन। करना क्या है, स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का आप Course लीजिए, ठीक है, उसका सिलेक्शन मटेरियल, ठीक, प्लस इसके जो है कॉम्प्लीमेंट्री या सप्लीमेंट्री कह सकते हैं, Paid Group में एक्सक्लूसिव वीडियो दिए जाएंगे, वो सिर्फ Paid Group में वालों को ही मिलेंगे। तो selection material plus Paid Group वाले वीडियो, फिर जो है paid quiz और Test Series, इतनी चीजें हैं, ठीक है। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का साढ़े तीन हजार या पांच हजार वाला Course लेके selection material, paid quiz, Test Series और एक्सक्लूसिव जो हम वीडियोस देंगे Paid Group के, इतना अगर आप पढ़ लें, प्रैक्टिस कर लें, रिवीजन कर लें, सारा डाउट क्लियरेंस वगैरह इसमें किया जाएगा। इतनी चीजें अगर आप आज से भी करना चालू करते हैं, जब भी आप सुन रहे हो, अगर करीबन मेरे हिसाब से देखिए सिलेबस वगैरह कवर करने में आर ओ आर ओ का प्री का जितना एग्जाम के लिए जरूरी है, ज्ञानी नहीं बनना है यहाँ पे, टारगेट क्लियर रखो, सिर्फ और सिर्फ एग्जाम का प्री का CUTOFF निकालना है बस, मकसद अपना हमेशा क्लियर रखें। प्री में सिर्फ CUTOFF निकालना है, मेंस में ज्यादा से ज्यादा नंबर लाने हैं ताकि आपकी मन पसंदीदा आर ओ या ए आर ओ मिले। आर ओ आर ओ में कोई स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का नाम नया नहीं है। अगर आप देखें यूपीपीएससी के जो मेन एग्जाम होते हैं पीसीएस, आर ओ आर बीओ, इसमें पिछले 9 सालों से यूपीपीएससी के सभी एग्जाम्स में study for civil services free study material भी प्रोवाइड करता है, सारा का सारा। टेलीग्राम वगैरह में हम फ्री क्विज भी कराते हैं, scs daily quiz में भी, और ओनली करंट अफेयर में फ्री क्विज भी चल रही है। इसके अलावा हमारे Paid Groups भी चलते हैं, बहुत ही इकोनॉमिकल कॉस्ट में होते हैं। और यहाँ पे एक फैसिलिटी होती है डाउट क्लियरेंस वाली, मतलब आप जो है पढ़ रहे हैं, सिलेक्शन मटेरियल पढ़ रहे हैं Paid Group में, वीडियो दिए गए देख रहे हैं, PAID QUIZ लगा रहे हैं, Test Series लगा रहे हैं। कोई समस्या हो तुरंत आप डाउट क्लियरेंस वाले ग्रुप में पूछिए। अगर आप सुबह 10-11 बजे से लेकर रात 10-11 बजे तक अपनी समस्या पूछेंगे तो ऑलमोस्ट तुरंत तुरंत जवाब मिलते जाते हैं, या फिर मैक्सिमम एक दो घंटे के अंदर। क्लेम क्या करते हैं हम इसमें, कोई भी जवाब जो है आपको सिक्स आवर्स के अंदर जो है आपका डाउट क्लियर होगा ही होगा। लेकिन डे टाइम में सारे एडुकेटर्स की शिफ्ट होती है, तो आप तुरंत तुरंत जवाब पाते जाते हैं, मतलब फंसना नहीं है कहीं। स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का साढ़े तीन हजार या पांच हजार वाला ग्रुप लेके SELECTION MATERIAL, paid quiz, Test Series और रिकॉर्डेड वीडियो। इसमें जो PAID GROUP के एक्सक्लूसिव रिकॉर्डेड वीडियो है वो सिर्फ PAID GROUP वालों को ही दिए जाएंगे, ये फ्री नहीं किए जाएंगे। इतना करके आज से भी, मैं कह रहा हूं आज क्या बल्कि एक महीने बाद से भी अगर आप इतना करके जो है फॉलो कर लोगे, सिर्फ इतनी चीजें, प्री आराम से निकल सकता है। दूसरी बात, इस बार मेंस कब होगा ये भी समझिए। मेंस के लिए मुझे लगता है शायद टाइम थोड़ा सा लग सकता है, क्योंकि 22 दिसंबर को तो प्री ही हो रहा है। फिर जो है अगले, अ, जो है 2025 में अगर आप देखें जनवरी फरवरी में जो है कुंभ वगैरह चल रहा है, तो मेरा अनुमान यही है कि RO ARO 2023 का, अ, मेंस हो सकता है वो 2025 में अप्रैल या जो है मई के आसपास हो सकता है, या मार्च या अप्रैल। तो मेरे हिसाब से अगर आपने जीएस एक बार पढ़ ली, प्री का अगर आपने करा, जीएस पढ़ डाली ये वाला पूरा करके, ठीक है, हिंदी पढ़ ली, ठीक, तो आपका ये वाली जीएस पूरी तैयार है, सिर्फ करंट अफेयर अपडेट करना है। ये वाली जो हिंदी है पॉइंट फाइव आवर्स साठ नंबर की तीस क्वेश्चन आते हैं, ये भी तैयार है। तो 180 नंबर का आपका मेंस का भी तैयारी हो रहा है प्री के साथ साथ। फिर करना क्या है, सिर्फ आपको हिंदी का कन्वेंशनल की तैयारी और एसे की तैयारी, वो उसके लिए ज्यादा से ज्यादा एक डेढ़ महीना काफी है। पूरा task, practice, answer writing, feedback सब कुछ बिल्कुल बहुत डिटेल में कराते हैं और रगड़ के प्रैक्टिस करवाते हैं। मेंस वगैरह के ग्रुप भी अभी हमारे चल रहे हैं, आप चाहें तो मेंस की तैयारी भी बाकायदा ग्रुप ज्वाइन करके पूरी तैयारी एक ही जगह कर सकते हैं। अगर आप हमारे PAID GROUP में आते हैं तो आपको कोई भी बुक अलग से नहीं लेनी है, कुछ करंट अफेयर नहीं लेना है, कोई Test Series नहीं ले-, नहीं लेनी है, सब कुछ जितना PAID GROUP में दिया जाएगा उतना ही मोर देन सफिशिएंट है प्री का CUTOFF निकालने के लिए और मेंस में ज्यादा से ज्यादा नंबर लेके अपनी जो है मन पसंदीदा पोस्ट पाने के लिए। CUTOFF वगैरह CLEAR हो सकता है आराम से।